दोस्तों, target with PS Parihar channel में आपका स्वागत है और आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे BEd ENTRANCE EXAM की और हम लोग बात करेंगे इलाहाबाद हाईकोर्ट से आने वाली भर्ती की। तो वीडियो को जल्दी से लाइक कर दें, शेयर कर दें और जिन छात्रों ने चैनल को अभी भी सब्सक्राइब न किया हो तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें ताकि आप लोगों को इसी प्रकार की ऑथेंटिक अपडेट से सबसे पहले मिलती रहे। चलिए पहले बात कर लेते हैं थोड़ा सा BEd ENTRANCE EXAM की। आगे बढ़ने से पहले एक सूचना उन विद्यार्थियों के लिए जो विद्यार्थी UP B.ED ENTRANCE EXAM की तैयारी कर रहे हैं, वे सभी अभ्यर्थी चक्षु प्रकाशन की इस बेस्ट बुक को ले सकते हैं, जिसे आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। BEd ENTRANCE का जो भी सिलेबस है, चाहे वो सामान्य ज्ञान हो, Hindi हो, सामान्य अभिरुचि परीक्षण हो, कला वर्ग हो, सारा का सारा सिलेबस इस पुस्तक में कवर किया गया, जिसे आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। इसमें सात साल पेपर भी आपको देखने को मिल जाएंगे, साथ में सत्ताईस सौ से ज्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न, संभावित प्रश्न भी आपको इसी पुस्तक में देखने को मिल जाएंगे। सभी कापी किताबों की दुकानों में चक्षु प्रकाशन की ये बेस्ट बुक आपको मिल जाएगी और अगर आप लोग ऑनलाइन मंगवाना चाहते हैं तो उसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। यहाँ पर देख सकते हैं आप लोग उसी प्रकार के प्रश्नों का समावेश किया गया जिस प्रकार के प्रश्न UP B.ED में पूछे जाते हैं। BEd ENTRANCE EXAM की चक्षु प्रकाशन की स्टडी गाइड तो आती है, साथ में इसका प्रैक्टिस सेट भी आता है। प्रैक्टिस सेट ये देखिए आप लोग यहाँ पर आप लोग देख भी सकते हैं और इसमें आप लोगों को पंद्रह प्रैक्टिस सेट मिलते हैं, साथ में सात सॉल्व पेपर भी आपको देखने को मिल जाएंगे। ये स्टडी गाइड है और ये प्रैक्टिस सेट है और इन दोनों की लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उपलब्ध करा दी है, तो आप लोग चाहे तो वहां से ऑनलाइन भी मंगवा सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं। तो पहले बात कर लेते हैं BEd की ही। BEd के इस समय दो तीन जगह से लगातार आवेदन चल रहे हैं। BEd का क्रेज भले यूपी में ना हो लेकिन अन्य राज्यों में तो है, अन्य चीजों में है, वन टू फाइव में भले ही ना हो। और मैंने बताया भी था कहाँ कहाँ पर है। खास तौर से देखिए अब यूपी में वन टू फाइव में नहीं है, लेकिन सभी भर्तियों में, चाहे वो एलटी हो चाहे वो टीजीटी हो। साथ में बिहार से लगातार VACANCY आ रही है सिक्स, सिक्स टू एट की, वहां पर ये मान्य है। अभी बहुत सारे विद्यार्थियों ने आवेदन भी किया था पिछली बार और जो सेंटर की बहुत सारी भर्तियां आती हैं वहां पर भी विद्यार्थी आवेदन कर सकते हैं। तो मैं बता रहा था कि कहां कहां से BEd के लिए आवेदन हो रहा है। यूपी में इसमें लेट पेमेंट के साथ में आवेदन चल रहे हैं ज्वाइंट एंट्रेंस एग्जाम, तो जो विद्यार्थी यूपी से BEd करना चाहते हो वो लोग कर सकते हैं। दूसरा कि जो उत्तर प्रदेश राजर्षि टंडन ओपन यूनिवर्सिटी है वहां पर भी आप लोग आवेदन करते हैं, कर सकते हैं। अगर आप लोग डेली क्लास नहीं कर सकते हैं, घर बैठे BEd करना चाहते हैं और तो आपके लिए ये बेहतर विकल्प हो सकता है। उसके बारे में आज के समाचार पत्रों में सूचना दी गई थी, लेकिन ये सुबह की वीडियो में छूट गई थी। और मेरी कोशिश रहती है कि आप लोगों को सारी की सारी जो सूचना है वो भर्तियों से संबंधित मिलती रहे। आपको भले BEd ना करना हो, आपके भाई को करना हो या आपके मित्र को करना हो, तो आप लोग उसे बता सके, आप लोग अपडेट रहें। तो यहाँ पर लिखा उत्तर प्रदेश राजर्षि टंडन मुक्त विश्वविद्यालय की BEd एवं BEd विशिष्ट शिक्षा में प्रवेश के लिए आवेदन एवं शुल्क भुगतान की अंतिम तारीख बढ़ा दी गई है। प्रवेश आयोजन एवं संचालक समिति के समन्वयक प्रोफेसर पी के स्टालिन ने बताया कि, कि अंतिम तारीख अब पंद्रह मई तक कर दी गई है। तो इसके साथ ही विलंब शुल्क सहित ऑनलाइन आवेदन और शुल्क भुगतान सोलह से छब्बीस मई तक स्वीकार किए जाएंगे। और दो यूपी BEd हो गया, राजर्षि वाला BEd हो गया और तीसरा है बिहार BEd. तो बिहार के जो विद्यार्थी हों और BEd करना चाहते हो तो मई यानी इसी सप्ताह इन विद्यार्थियों के लिए जो एडमिशन की जो प्रक्रिया वो शुरू होने वाली है। इसके लिए भी ज्वाइंट एंट्रेंस एग्जाम होता है।
और चलिए हम बात कर लेते हैं अब इलाहाबाद हाई कोर्ट भर्ती की। इलाहाबाद हाई कोर्ट की भर्तियों के बारे में मैंने आप लोगों को पिछली बार जानकारी दी थी, 21 मार्च को मैंने एक वीडियो बनाया था जिसमें आप लोगों को जानकारी दी थी। अगर आप लोगों ने देखा होगा, निश्चित तौर पर ज्यादातर विद्यार्थियों ने देखा ही होगा, क्योंकि उस वीडियो को लगभग अट्ठा अट्ठाईस हजार लोगों ने देखा था। ये देखिए, ये मैंने आप लोगों को एक नोटिस भी दिखाई थी। साथ में मैंने आप लोगों से बताया था कि इलाहाबाद हाईकोर्ट की जो भर्तियां हैं, चाहे वो PS, APS या RO, ARO हो, इन सभी भर्तियों में एक व्यवधान है और वो व्यवधान एक नहीं, मैंने दो व्यवधान बताए थे। पहला व्यवधान तो ये, तो जो बातें मैंने आपको बताई थी उनमें से एक तो था ये कि चीफ जस्टिस स्थायी नहीं थे, इसलिए ये पिछला पूरा साल उसी में चला गया, चीफ जस्टिस की उसमें दो हज़ार जो तेईस आप लोगों का गया। उसके बाद में 2024 में जो मेन मामला रुक रहा था वो था प्रमोशन को लेकर के, कुछ संवर्गों में प्रमोशन होना था और उसके बाद में भी भर्ती प्रक्रिया को आगे बढ़ाना था। आप लोगों को पता होगा, हालांकि एक महत्वपूर्ण वैकेंसी जो है इलाहाबाद हाई कोर्ट से इस समय चल रही है और वो है एच जे एस की वैकेंसी। लेकिन बाकी की जो जो भर्तियां हैं वो एक अलग भर्ती होती है, वो महत्वपूर्ण भर्ती होती है। और बाकी ये जो भर्तियां P S, A P S, R O, A R O, railway group D और बाकी, माफ़ कीजिएगा ग्रुप डी वैकेंसी, जितनी भर्तियां प्रक्रिया हैं, ये भर्तियां केवल रुकी थी प्रमोशन की वजह से। तो इसके लिए जो इसका भी जो रास्ता है वो लगभग साफ हो गया है। ये देख सकते हैं, ये आज ही का समाचार पत्र है अमर उजाला, और ये इसमें लिखा है उच्च न्यायालय सेवा के विभिन्न संवर्गों के अधिकारी हुए पदोन्नत। उच्च न्यायालय इलाहाबाद के महानिबंधक राजीव भारती की अधिसूचना के अनुसार इलाहाबाद उच्च न्यायालय के विभिन्न संवर्ग के अधिकारियों को पदोन्नति प्रदान की गई है। संजीव सचदेवा को प्रमुख निजी सचिव के पद पर आसीन किया गया। इसके अलावा उच्च न्यायालय निजी सचिव, ये देखिए PS सेवा संवर्ग के राम आश्रय मौर्य को निबंधक सह प्रमुख निजी सचिव बनाया गया है और इसके साथ ही नसीम उद्दीन को संयुक्त निबंधक सह निजी सचिव ग्रेड फोर, प्रमोद त्रिपाठी को उप निबंधक सह सचिव निजी ग्रेड थ्री, मोहम्मद आरिफ को सहायक निबंधक सह निजी सचिव ग्रेड टू पर पदोन्नति प्राप्त हुई है। इसी प्रकार से न्यायालय सेवा संवर्ग में अनिल कुमार कुशवाहा एवं कमलेश कुमार सिंह को संयुक्त निबंधक सह न्यायपीठ सचिव ग्रेड फोर, चंद्र प्रकाश सिंह, निहाल सिंह एवं करमजीत सिंह बेदी को उप निबंधक सह न्यायपीठ सचिव ग्रेड थ्री पर पदोन्नत किया गया है। तो इस हिसाब से अगर देखा जाए तो अब आप लोगों की जो वैकेंसी, जो विद्यार्थी PS, APS वगैरह की जो तैयारी कर रहे थे, उनका रास्ता लगभग साफ हो गया है। पहले PS, APS वाली जो वैकेंसी है ये क्लियर होगी, इसका विज्ञापन आपको आने वाले समय में देखने को मिलेगा। हाईकोर्ट की वैकेंसी है तो जब एग्जैक्ट जानकारी तभी मिल पाएगी जब विज्ञापन के दो तीन दिन पहले जारी होना होगा। अभी से ये बिल्कुल नहीं कह सकता कि इस तारीख को विज्ञापन जारी होगा। हाँ, ये है कि जितने भी अवरोध थे वो सारे के सारे जो अवरोध हैं वो जरूर समाप्त हो गए हैं और अब आप लोगों की जो वैकेंसी है वो जल्द आएगी। इसके बाद जैसे इसका विज्ञापन निकलेगा उसके तुरंत बाद आप लोगों को RO, ARO की भी भर्ती देखने को मिलेगी। अच्छा, RO, ARO में देरी क्यों हो रही है? RO, ARO के बारे में मैंने आपको बताया था इक्कीस मार्च वाले वीडियो में कि उसमें कुछ पद जोड़े जाने की चर्चा है, उसको लेकर के पत्र भी लिखा गया था।
इसलिए उसमें देरी हो रही है। तो R O A R O की जो VACANCY है उसमें पद जोड़ने को लेकर के, PS की जो VACANCY है प्रमोशन इत्यादि को लेकर के, ये दो तीन मामले थे जिनकी वजह से देरी हो रही थी। और R O A R O की VACANCY भी आप लोगों को इसी साल के अंत में देखने को मिल सकती है। इस साल तो आने की संभावना है ही। ये पत्र भी मैंने आप लोगों को दिखाया था। ये जो पत्र जारी हुआ था बारह, ये देखिए उन्नीस मार्च को ये पत्र जारी हुआ था और जिसमें ये कहा गया कि तेरह सौ तीन पदों को और बढ़ाया जाए। ये एम्प्लॉयज एसोसिएशन की तरफ से पत्र लिखा गया था। ये पत्र यहाँ पर लिखा कि ये तीन बार और भेजा जा चुका है। बारह अक्टूबर लिखा यहाँ पर, इकतीस और सत्रह तारीख लिखा है। I am again drawing your kind attention that even honourable chief justice has been pleased to create तेरह सौ तीन post in office cadre group A से लेकर के सी तक। In this regard the learned registrar general high court of Allahabad at Allahabad has sent a letter dated नौ फरवरी दो हज़ार तेईस for financial approval of honourable governor. तो ये कुछ चीज़ों की वजह से इसमें देरी हो रही है और आप लोगों को एक बड़ी जो भर्ती है वो देखने को मिलेगी। इसमें जो पद जोड़े जा रहे हैं, आ, कितने पद चाहिए उसके बारे में लिखा है। कंप्यूटर असिस्टेंट के तीस पद, ARO के दो सौ चौंतीस पद और RO के सात सौ आठ पद। इन पदों को सृजित करने की बात की जा रही है और जो जानकारी निकल करके आ रही है कि ये जो पद है वो जुड़ जाएंगे इसी भर्ती में जो आने वाली है और इसी प्रक्रिया की वजह से इसमें थोड़ा देरी हो रही है। तो अभी थोड़ा सा विद्यार्थी और इंतजार करें और विद्यार्थियों को जल्द जो है इलाहाबाद हाईकोर्ट से जो VACANCY है वो देखने को मिलेगी। और ये देख सकते हैं ये सिग्नेचर है उन्नीस मार्च की, ये मैंने आपको उस दिन दिखाया भी था। और वो बात अलग है, बहुत सारे विद्यार्थी पिछली वीडियो में कमेंट कर रहे थे कि सर ये बहुत यहाँ पर परीक्षा कैसी होती है, भ्रष्टाचार होता है या नहीं होता है, क्या है ये, तो ये इससे सभी आप लोग अवगत हैं। और बस मैं इतना बताऊंगा आप लोगों को यहाँ की जो, जो कट ऑफ है वो बहुत ज़्यादा चली जाती है, बहुत ज़्यादा कट ऑफ चली जाती है, अप्रत्याशित कट ऑफ जाती है, अप्रत्याशित लोगों का चयन भी होता है। फिर भी कुछ फेयर सिलेक्शन भी होते हैं, ऐसा नहीं है। तो आप लोग तैयारी करते रहें जैसा भी है। ये हो गया आज का वीडियो। वीडियो आपको अच्छा लगा हो काम का तो लाइक अवश्य कर दें। जिन छात्रों ने चैनल को सब्सक्राइब ना किया सब्सक्राइब कर लें। पूरा वीडियो सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।